नमस्कार किसान भाइयों, मैं आप सभी का रमेश भाई और आप सभी का स्वागत करता हूं rs technical kheti में। तो किसान भाइयों, इस समय आलू की फसल चल रही है और इस समय यदि आलू की फसल में आप अच्छी दवाइयों का प्रयोग करते हैं तो आपको उत्पादन काफ़ी अच्छा देखने मिल जाएगा। तो काफ़ी किसान भाई कमेंट कर रहे थे कि आलू की फसल में कौन सी दवाई का स्प्रे करें जिससे कि हमें आलू अधिक मात्रा में देखने मिले। तो किसान भाइयों, फाइनली मैं आप सभी के लिए आपके डाउट क्लियर करने आ गया हूँ और आपको बताऊँगा कि आपको किस दवाई का प्रयोग करना है और कितनी डोज लगानी है। यदि आपका पौधा शुरू से ही स्वस्थ रहेगा तो आपको उत्पादन काफ़ी अच्छा देखने मिल जाएगा। तो पौधे को स्वस्थ रखने के लिए हमें एक स्प्रे करना होता है आलू में, जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। काफ़ी किसान भाई यही गलती करते हैं जिसके कारण उनके खेत में अधिक मात्रा में रोग देखने मिल जाता है। तो किसान भाइयों, आपको M-45 का प्रयोग करना है, अर्थात M-45 का स्प्रे करना है अपनी आलू की फसल में। यदि M-45 का आप पहले ही स्प्रे कर देते हैं तो जो रोग आने होते हैं वह रुक जाते हैं और आपका आलू काफ़ी अच्छा स्वस्थ होता है, अर्थात उत्पादन काफ़ी मात्रा में देखने मिलता है। तो आप जानेंगे किसान भाइयों M-45 के बारे में कि M-45 क्या होता है और इसका टेक्निकल नाम क्या होता है और इसे किस प्रकार से प्रयोग करना, सारी जानकारी अब आपको देने वाले हैं। M-45 एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंगिसाइड होता है, यानी कि जो M-45 होता है वह फंगिसाइड होता है। यदि इसके टेक्निकल नाम की बात करी जाए तो मैनकोजेब पचहत्तर परसेंट डब्ल्यू पी यानी कि बोटेबल पाउडर के रूप में पाया जाता है। यह एक कॉन्टैक्ट और प्रोटेक्टिव फंगिसाइड होता है। अब देखो, M-45 का प्रयोग जो करना है, आपको काफ़ी किसान सोचते हैं कि हमारी फसल में कोई भी रोग नहीं लगा है तो हम स्प्रे ना करें। M-45 का स्प्रे जो होता है किसान भाइयों, वह हमेशा स्वस्थ पौधा जब होता है उस अवस्था में ही होता है, यानी कि जो भी आपका रोग आना होगा वह M-45 ऑलरेडी रोक देता है। अब बात कर लेते हैं M-45 क्या क्या काम करता है। M-45 जो होता है किसान भाइयों, ये हमेशा आपकी जो फसल होती है, पौधा होता है, उसको स्वस्थ बनाता है, अर्थात उसमें जो फंगस लगने वाले वायरस होते हैं उसको लगने नहीं देता। तो उससे पहले जान लेते हैं कि कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट का मतलब होता है कि जब कोई भी रोग यानी कि पत्तियों पर आना स्टार्ट हो जाता है, यदि इसका स्प्रे हो जाता है उससे पहले ही, तो अर्थात जो पत्ती में रोग फैलने वाला होता है उसको पहले ही ये रोक देता है। प्रोटेक्टिव का मतलब क्या होता है, वह पौधा जिसमें कि कोई भी रोग नहीं है तो उस पौधे को स्वस्थ बनाएगा, हरा भरा बनाएगा और काफ़ी अच्छा उत्पादन देखने मिलेगा। किसान भाइयों, आपको M-45 का प्रयोग जो करना है वह रोग आने से पहले करता है। जो आलू की पत्ता होता है उससे सीधी तरफ जो रोग आता है, उल्टी तरफ रोग जो आता है वह उसको आने से रोकता है, अर्थात जब रोग नहीं लगेगा आपके पौधे में तो आपको उत्पादन भी काफ़ी अच्छा देखने मिलेगा। M-45 के अंदर जिंक और मैग्नीज होती है, ठीक है। जिंक मैग्नीज होने की वजह से पौधा जो रहता है वह हरा भरा रहता है और तंदुरुस्त रहता है, जिसके कारण उत्पादन भी काफ़ी अच्छा देखने मिलता है। इंडोफिल M-45 जैसे कि पछेती झुलसा हुआ या फिर झुलसा रोग हुआ, आलू में ये दो रोग हद से ज़्यादा देखने मिलते हैं, तो इन दोनों को कंट्रोल करता है, अर्थात आप स्प्रे पहले ही कर देते हैं तो ये दोनों रोगों को आने से यह रोकता है M-45। किसान भाइयों, एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ कि इसे यानी कि जो M-45 है किंग ऑफ फंगिसाइड भी कहते हैं इसे, अर्थात ये फंगिसाइड का राजा होता है, क्योंकि इसके रिजल्ट ही काफ़ी अच्छा देखने मिलते हैं मार्केट में, आप खुद ही इसे यूज कर सकते हैं लगाकर। अब बात करेंगे इसके डोज के बारे में, इसकी डोज आपको किस प्रकार से प्रयोग करनी है, अर्थात अपने खेत में स्प्रे किस प्रकार से इसका लगाना है। किसान भाइयों, तो इसकी डोज की बात करी जाए तो आपको किस प्रकार से इसकी डोज रखनी है।
तो 200 लीटर पानी यदि आप लगाना चाहते हैं तो आपको 500 ग्राम ये ले लेना है M45, ठीक है। यदि आप 20 लीटर पानी लगाना चाहते हैं किसान भाइयों तो आप इसके लिए कितना ले सकते हैं, 50 ग्राम ले सकते हैं, या फिर 15 लीटर पानी यदि आप लगाना चाहते हैं तो 35 से 40 ग्राम इसकी डोज ले सकते हैं और इसको मिलाकर आप स्प्रे कर सकते हैं। इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा आपको देखने मिल जाएगा। M45 का प्रयोग आप अनेक फसलों में कर सकते हैं, जैसे आलू या फिर अंगूर, मिर्च, मटर, बैगन, लौकी या फिर धान आदि फसल में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, M45 आपको काफ़ी ब्रांड दे रही हैं, लेकिन आप जो अच्छा लगे आप वो लगा सकते हो दुकानदार से सलाह लेकर। लेकिन मैं जो प्रयोग करता हूँ वह इंडोफिल M45 का प्रयोग करता हूँ, काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट देखने मिला है। आप भी इंडोफिल M45 को लगा सकते हो। तो किसान भाइयों, मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी M45 के बारे में, किस समय और कितने दिन के अंदर आपको M45 का प्रयोग करना है, डोज भी मैंने आपको बता दी है और इसका टेक्निकल नाम जो है वो भी मैंने आपको बता दिया है। यदि मेरी जानकारी आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, पास वाले बेल आइकन दबा देना ताकि जो वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और खेती किसानी संबंधित हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती हैं। तो किसान भाइयों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ।